कक्षा 10 की विज्ञान की वरक्षीट नंबर तेईस है बच्चो अमल आक्षारक और लवन तो अमल आक्षारक और लवन के ओपर यह वरक्षीट बनाई गया बच्चो जो अमारी बुक में दूसरा लेशन है अमल आक्षारक लवन उसमें आज हम स्टडी करेंगे पी एच के बारे में लवनों का पी एच पी एच देखे बच्चो क्या होता है पी से पॉंटेंज, एच से हाइटोजन जो हाइटोजन की सांदर्ता हमें बताता है अत्वा haidrogen iron की सांदरता कि किसी विलियन में बताता उसे pH का जाता तो पी छो सरेंसन ने इसको खोजा था उसरेंसन नामक वेगानिक ने इसकी खोजगी थी देखे बचो अमल और आक्षारक इसके बारे में हम कुछ पहले study कर चुके हैं पिछली वरक्षीट में अमल जो सवाद में खटे होते हैं आक्षारक जो सवाद में कड़वे होते हैं देखे बचो पिएच स्केल होता एक जिसके उपर एक से लेकर के 14 तक की संख्याएं अंकित होती हैं तो बच्चो इस पे देखे अगर बीच में एक संख्या होती साथ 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 से अगर नीचे पिएच है तो उसको अमल का जाता है साथ से अगर उपर पीएच है तो उसको आक्षारक का जाता बच्चो तो देखिये बच्चो किस तरह से पीएच ग्यात की जाती है परबल अमल और परबल आक्षारक मिलकर के उदासी लवन बनाते हैं जिसकी पीएच साथ होती है एक्जेक्टे जिसकी पीच साथ होती है उसको उदासीन लवन का जाता है बच्चो जैसे सुजल सुजले की उदासीन है जो की जिसकी पीच साथ होती है परबल अमल और दुरबल अक्षारक मिलकर अमली लवन बनाते हैं जिसकी पीच साथ से कम होती है जबकि प्रबल आकसारक और दुर्बल अमल मिलकर की आकसारक ये लवन मनाते है जिसकी पीएच साथ से ज्यादा होती है तो बच्चो जिसकी पीएच साथ से ज्यादा है वो आकसारक होता है जबकि पीएच जिसकी साथ से कम है वो अमल होता है जैसे हCEL HCL की जो pH है वो साथ से कम है इसलिए ये अमल है जबकि sodium hydroxide है NaOH है sodium hydroxide इसकी pH साथ से ज्यादा है ये प्रबल आक्षारक है NaOH जबकि HCL प्रबल अमल है प्रबल अमल वो होते हैं बच्चो जो पानी में गोलने पर पुर्ण रूप से भी खंडित हो जाते हैं जैसे HCL है HCL पुर्ण रूप से पानी में डिजोल करने पर पुर्ण रूप से भी खंडित हो जाता है H, अथवा H पलस आयन में, हाइडोजन आयन में और कलोरीन आयन में पूरी तरह से डिशोशियेट हो जाता है इसको प्रबल अमल कहा जाता है प्रबल अमल जबकि इसके विप्रिते इसके विप्रिते CH3COOH ACETIC अमल है यदि इसको पानी में डिजॉल किया जाए तो ये पूर्ण रूप से डिसोशेट अथवा विखंडित नहीं होते है आइनों में पूर्ण रूप से विखंडित नहीं होता इस वज़े से ये दुर्बल ये क्या बच्चो दुर्बल अमल है इसी तरह से आक्सारक आक्सारक भी इसी तरह से होते हैं जो पूर्ण रूप से OH आयने दे देते हैं ये OH आयनों में विखंडित हो जाएं वो प्रबल आक्सारक होते हैं और दुर्बल अकसारक इसके विपरित होते है बच्चो खनीज लवने देखी एक क्रिस्टलाइन खनीज के रूब में अपने प्राकर्तिक रूब में नमक को शेंदा नमक या एनेसियल के नाम से जाना जाता बच्चो एनेसियल एनेसियल सोडियम कलोराइड होता बच्चो सो साधारन नमक के नाम से जाना जाता है साधारन नमक जो हमें या खाने वाला नमक भी इसको कहा जाता है जो हम खाते हैं साधारन नमक जो हम खाने में परियोग करते हैं साधारन नमक से प्राप्त रसाइन देखिए साधारन नमक से चार रसाइन प्राप्त की जा जकते हैं सोड व्रदन्जक चुरन, बेंकिंग सोड़ा और धोने का सोड़ा बच्चो इन 6 एक बारे में हम स्टूड़ी करेंगे जिन मेंसे NaOH अथवा sodium hydroxide sodium chloride के जलिये विलियन में जब विद्दुत परवाहित की जाती है किसके जलिये विलियन में बच्चो sodium chloride NaCl के जलिये विलियन में अथवा saline water में से जब विद्दुत परवाहित की जाती है saline water होता बच्चो नमकीन पाने नमक का पाने तब यह है वियोजित होकर के sodium hydroxide उत्पन करता है क्या उत्पन करता बच्छों ये sodium hydroxide बनाता है ये जो sodium hydroxide है ये बनता है इसमें इस प्रकिरिया को कलोर अक्षार प्रकिरिया के नाम से जाना जाता है तो बच्चो 2NACL अभी के रिए देखिता है किस परकार होती है 2NACL plus 2H2O 2NaOH plus Cl2 tutto गेश मिलती है और हाइटोजन गेश मिलती है कलोरिन और हाइटोजन गेश में पराप्त होती है तो वच्छो एनोड पर हमें कलोरिन गेश पराप्त होती है इनको याद रखें एनोड पर कौन सी गेश मिलती है कलोरिन गेश जबकि कैथोड पर हाइटोजन गेश मिलती है कैथ कैथोड के पास एन्योच का विलियन बनता है कैथोड के पास में कौन सा विलियन बनता है एन्योच का विलियन बनता है बच्छो कैथोड और एनोड एनोड और कैथोड कैथोड जो है वो पोजिटिव चार्ज लिये होता बच्छो कैथोड ये देखी ये कैथोड है ये परापत होता है गिए उसके उप्योग क्या क्या दिये गए है आइडोजन का कहा का हुप्योग होता है इंदन उक्रितर मक्राड गी नाम से बस्ता जाता है डालडा गी होता बच्छो हमारा तो यह बनाने में इसका परियोग किया जाता है कलोरिन गैस जल की सवस्था पीवी सी सी एफ सी बनाने में इसका परियोग किया जाता है कलोरिन गैस के उपयोग नीचे दिये गए हैं जल को सुध करने में इसका परियोग किया जाता ह PVC रबड होता बच्चो जैसे हमारी जो इलेक्टरिशिटी की डोरियां होती है उनके उपर ये चड़ाये जाता है रोगानू नाशक के तोर पर इसका परियू कहाता है CFC किट नाशक होता बच्चो जिसका छिड़का फसलों में कहाता है कीटों से बचाने के लिए अत्वा कीटों को मारने के लिए HCL HCL का उप्योंग इसपात की सफाई में कहाता है हाइडोजन बच्चों ये फिर से दे दिया दातु हों से गरीज इटाने के लिए परियू कहाता है साबुन और अपमार्जक और खाना कागज उद्धोग में इसका परियोग किया जाता है किसमें कागज उद्धोग में परियोग किया जाता है आगे देखें फिर कलोरिन और सोडियम हाइड ओक्साइड की अभी किरिया कराने पर हमें क्या प्राप्त होता है कलोरिन और सोडियम आइड उक्साइड की अभीकिरिया वने पर विरंजक चूरण मिलता हमें गरेलू विरंजन में इसका परियोग के जाता थो वस्तर निरंजन के लिए या फिर पानी को सुध करने के लिए इसका परियोग के जाता वच्छो और विरंजन उतार रंग उडाना वस्तरों के रंग उडाने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है विरंजक्चोरण का हाइड्रो कलोरी कमल और विरंजक चोरन ये उपयोग दिये गए बच्चो गरेल विरंजन वस्तर विरंजन के लिए हाइड्रो कलोरी के अमल के भी इसमें उपयोग दिये गए हैं और इन उपयोगों को राइट साइड में भी ये लिख दिया गया है अब देखे बच्चो इस वरक्षीड से सम्मंदित कुछ क्यों सन है आओ अब अभ्यास करें कलॉर अक्षार प्रकिरिया क्या है इसे ऐसा क्यों कहते है इसे क्यों कहा जाता कलॉर अक्षार प्रकिरिया बच्चो ये अक्षार देती है अभी किरिया अभी किरिया होने पर हमें अक्षार मिलता है कलॉरीन मिलती है इसलिए कलॉर अक्षार प्रकिरिया इसको कहा जाता है सोडियम कलॉराइड सोडियम कलोराइड से हमें पराप्त होते हैं इस से भी इसका नाम पड़ा हुआ कलोराइड यानि इसी कलोराइड से कलोर बना हुआ बच्चो और ये एक अकसारक है क्या है ये अकसारक है सोडियम आइड उकसाइड जो हमें पराप्त होता है सोडियम कलॉराइड के जलिये भी लिने अत्वा लवनिये जल में जब विदूद प्रवाइद के जाते तब यह विजित होकर के सोडियम आयड उक्साइड उत्पन करता है इसलिए इसको कलॉर अक्षार पर किरिया के नाम से जाना जाता है तो इसमें आप यह कर सकते हैं आप यह किरिया समेथ यह पिर यहां तक भी ले सकते हैं इसमें नीचे तक यहां तक आप इसको ले सकते हैं तो ये कलोराक्षार परकिरिया है ये चित्रा आप बना सकते हैं इसमें लवन जल क्या है तो देखें लवन जल क्या है इसमें दिया हुआ सोडियम कलोराइड के जलिये विलियन को लवन जल का जाता है सोडियम कलोराइड के लवन जल को जलिये विलियन को लवन जलका जाता है कलोर अक्सार परकिरिया में एनोर्ड पर कौन सी गैस मुक्त होती है इस उस गैस के दो प्योग भी लिखें तो बच्चो एनोर्ड पर कौन सी गैस उत्पन होती है कलोरीन गैस एनोर्ड पर मुक्त होती है एनोड पर कलोरीन गैस मुक्त होती है और कलोरीन गैस के उपयोग अच्छो यह पर दिये गए हैं यहां से लिख सकते हैं क्या लिखेंगे एनोड पर कलोरीन गैस मुक्त होती है और कलोरीन गैस के उपयोग जल की सवस्ता के लिए PVC और CFC कितना सक बनाने में इसका प्रयूग किया जाता है क्योस्टर नमबर 4 है साबन और कागज उद्धोग में उप्योग होने वाले रसाइन का नाम लिखे उसका रसाइन इक सुक्तर भी लिखे हैं पत्चों ये दिया हुआ है ये इसका अंस्वर आप लिख सकते हैं H2Gas और Hydrochloric अमल के दो उप्योग लिखे है H2Gas और ये H2Gas के उप्योग है Hydrochloric के अमल के उप्योग है तो ये दोनों आप इसमें लिखेंगे तो ये दोनों के दो दो उप्योग दिये गए हैं ये आप इसमें लिख सकते हैं वच्छो ये थी आपकी साइंस के वरक्षीट वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वच्छो